नमस्ते बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा छ के पाठ तीन, नादान दोस्त। इसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद प्रेमचंद हिंदू, हिंदी और उर्दू के सर्वाधिक लोकप्रिय उपन्यासकार, कहानीकार एवं विचारक थे। उन्होंने सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, निर्मला, गवन, कर्मभूमि, गोदान आदि लगभग डेढ़ दर्जन उपन्यास तथा कफन, पूस की रात, पंच परमेश्वर, बड़े घर की बेटी, बूढ़ी काकी, दो बैलों की कथा आदि तीन सौ से अधिक कहानियाँ लिखी। प्रेमचंद का जन्म 31 जुलाई 1880 लमही वाराणसी में हुआ। इनकी मृत्यु 8 अक्टूबर 1936 वाराणसी में हुआ। इनकी शिक्षा सेंट्रल हिंदू स्कूल से हुई। नादान दोस्त इनकी रचना है। केशव के घर कार्निश के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहाँ आते जाते देखा करते। सवेरे दोनों आंख मलते कार्निश के सामने पहुँच जाते और चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहाँ बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को न मालूम क्या मज़ा मिलता। दूध और जलेबी की सुध भी न रहती। सुबह की नाश्ता, दूध और जलेबी, उसकी भी उन्हें चिंता नहीं रहती। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते। उन दोनों को देखने के बाद उनके दिल में कई प्रकार के सवाल उठते। अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसे कैसा है। लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई नहीं। न अम्मा को घर में काम से फुर्सत थी, न बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे। अर्थात दोनों बच्चों के मन में, जहन में बहुत सारे सवाल थे, लेकिन उनके जवाब उन्हें नहीं मिल पाते थे। वे दोनों आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे लेते थे।
श्यामा कहती है, क्यों भैया, बच्चे निकल कर फुर से उड़ जाएँगे? श्यामा कहती है कि क्या भैया बच्चे निकल के फुर से उड़ जाएँगे? केशव, श्यामा का भाई विद्वानों जैसे गर्व से कहता है, नहीं रे पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे? कहता है कि बिना परों के वो बेचारे कैसे उड़ पाएँगे? श्यामा बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी? अब उसे ये चिंता है कि बच्चों को क्या खिलाएगी। केशव इस पर पेचीदा सवाल का जवाब कुछ न दे सकता था। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की जिज्ञासा दिन दिन बढ़ती जा रही थी। अंडों को देखने के लिए वे अधीर हो उठते थे। उन्होंने अनुमान लगाया कि अब जरूर बच्चे निकल आए होंगे। बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने आ खड़ा हुआ। तीन चार दिन गुजर जाने के बाद दोनों बच्चों की जिज्ञासा यानी इच्छा दिन प्रतिदिन बढ़ जाती है और अंडे देखने की इच्छा हो उठती है। और उन्होंने अनुमान लगाया कि अब जरूर बच्चे निकल गए होंगे और बच्चों के चारे का सवाल यानी बच्चों के अब दाने का सवाल अब उनके सामने आ खड़ा है। चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे। वह सोचती है कि चिड़िया बेचारी इतनी दाना कहाँ से ले ले आएँगी कि वह अपने बच्चों का पेट भर सके। गरीब बच्चे भूख के मारे चूचू करके मर जाएँगे। वह कहती है कि गरीब बच्चे भूख के मारे चूचू करके मर जाएँगे। इस मुसीबत का अंदाज अंदाजा करके दोनों घबरा उठते हैं। दोनों ने फैसला किया कि कार्निश पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। वो दोनों फैसला करते हैं कि कार्निश के ऊपर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। श्यामा खुश होकर बोली, तब तो चिड़िया को चारे के लिए कहीं उड़कर न जाना पड़ेगा। अब वह कहती है कि अब तो चिड़िया को अगर वहाँ हम रख देते हैं तो चिड़िया को उड़कर कहीं जाना नहीं पड़ेगा। केशव, नहीं, तब क्यों जाएगी? जब उसे दाना मिल जाएगा तो वो क्यों जाएगी? फिर श्यामा कहती है कि क्यों भैया, बच्चों को धूप न लगती होगी? क्या बच्चों को धूप नहीं लगती होगी? केशव का ध्यान इस तकलीफ की तरफ न गया था, उसने कभी सोचा भी नहीं था। बोला, जरूर तकलीफ हो रही होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो कोई नहीं। आखिर यही फैसला हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। अब दोनों भाई बहन मिलकर यह फैसला करते हैं कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। पानी की प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हो गया। वो दोनों चाहते हैं कि अब एक छत बना दिया जाए उनके घोंसले के ऊपर और एक छोटी सी प्याली में पानी और चावल रख दिया जाए।
दोनों बच्चे बड़े चाव से काम करने लगे। श्यामा माँ की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल कर लाई। केशव ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ करके उसमें पानी भरा। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए? इन दोनों ने पानी रखने के लिए और मटके से थोड़ी सी चावल के दाने ले आए, लेकिन अब छत बनाने के लिए चांदनी कहाँ से आए? फिर ऊपर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और छड़ियाँ खड़ी होगी कैसे? केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़ बुन में रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा ने बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ, अम्मा जी को मत दिखाना। कहता है केशव कहता है कि जाकर के कूड़ा फेंकने वाली टोकरी को उठाकर ले आओ, लेकिन अम्मा जी को नहीं दिखाना। श्यामा, वह तो बीच से फटी हुई है, उसमें तो धूप न जाएगी। केशव ने झुल्लाकर कहा, तू टोकरी तो ले आ, मैं उसका सुराख बंद करने की कोई हिक, हिकमत हिकमत निकालूँगा। केशव कहता है झुझलाकर गुस्से से कि तू टोकरी तो लेकर आ, उसका सुराख बंद करने की कोई हिम, हिमा हि, हिकमत हिकमत निकालूँगा, यानी कोई उपाय निकालूँगा। श्यामा दौड़कर टोकरी उठा लाई। केशव ने उसके सुराख में थोड़ा सा कागज ठूस दिया और तब टोकरी को एक टहनी से टिकाकर बोला, देख ऐसे ही घोंसले पर उसकी आड़ कर दूँगा, तब कैसे धूप जाएगी। श्यामा ने दिल में सोचा, भैया कितने चालाक हैं। गर्मी के दिन थे, बाबूजी दफ्तर गए हुए थे। अम्मा दोनों बच्चों को कमरे में सुलाकर खुश हो गई थी, लेकिन बच्चों की आँख में आज नींद कहाँ। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके आँखें बंद किए मौके का इंतजार कर रहे थे, अर्थात दोनों बच्चे सोने का नाटक कर रहे थे। ज्यों ही मालूम हुआ कि अम्मा जी अच्छी तरह से सो गई हैं, दोनों चुपके से उठे और बहुत धीरे से दरवाजे की सिटकिनी खोलकर बाहर निकल आए। अंडों की हिफाजत की तैयारी होने लगी। केशव कमरे से एक स्टूल उठा लाया, लेकिन जब उससे काम न चला तो नहाने की चौकी लाकर स्टूल के नीचे रखी और डरते डरते स्टूल पर चढ़ा। पहले केशव ने एक छोटे से स्कूल स्टूल पर चढ़कर उस अंडे को ढकने का प्रयत्न किया, लेकिन उसकी पहुँच वहाँ तक नहीं हुई तो उन्होंने नीचे एक नहाने स्नान करने वाली चौकी को लगाकर उसके ऊपर स्टूल लगाकर और फिर उसे ढकने का प्रयत्न किया।
श्यामा दोनों हाथ से स्टूल पकड़े हुए थी। श्यामा दोनों हाथ से स्टूल पकड़े हुई थी। स्टूल चारों टांगे बराबर न होने के कारण जिस तरफ़ ज़्यादा दबाव पड़ता, जरा सा हिल जाता। उस वक्त केशव को कितनी तकलीफ़ उठानी पड़ती थी, यह उसी का दिल जानता था। दोनों हाथ में कार्निश पकड़ लेता और श्यामा को दबी आवाज़ से डांटता, अच्छी तरह पकड़। स्टूल के चारों नीचे के चारों तरफ़ बराबर समतल नहीं होने के कारण स्टूल डगमगा जाता था और इसी बीच केशव डांट कर श्यामा से कहता कि इसे ज़ोर से पकड़े रहो, अच्छी तरह पकड़ो, वरना उतर कर बहुत मारूँगा। मगर बेचारी श्यामा का दिल तो ऊपर कार्निश पर था। बार बार उसका ध्यान उधर जाता और हाथ ढीले पड़ जाते। केशव ने ज्यों ही कार्निश पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियाँ उड़ गईं। केशव ने देखा कार्निश पर थोड़े तिनके बिछे हुए हैं और उन पर तीन अंडे पड़े हुए हैं। जैसे ही केशव ने कार्निश पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियाँ वहाँ से उड़ जाती हैं और केशव देखता है कि वहाँ पे थोड़े से तिनके और तीन अंडे पड़े हुए हैं। जैसे घोंसले उनके पैरों पर देखे थे, वैसा कोई घोंसला नहीं है। श्यामा ने नीचे से पूछा, कै बच्चे हैं भैया? केशव कहता है कि तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। श्यामा, जरा हमें दिखा दो भैया कितने बड़े हैं। केशव, दिखा दूँगा, पहले जरा चीथड़े ले आ, नीचे बिछा दूँ, बेचारे अंडे तिनके पे पड़े हैं। श्यामा दौड़कर अपनी पुरानी धोती फाड़कर एक टुकड़ा लाई। केशव ने झुककर कपड़ा ले लिया। उसकी कई तह करके उसने एक गद्दी बनाई और उसे तिनके पर बिछाकर तीनों अंडे धीरे धीरे उस पर रख दिए। श्यामा ने फिर कहा, हमको भी दिखा दो भैया। फिर श्यामा कहती है कि भैया हमें भी दिखा दो। केशव कहता है, दिखा दूँगा, पहले जरा वह टोकरी तो दो, ऊपर छाया कर दूँ। केशव कहता है कि पहले टोकरी तो दो, पहले मैं उस पर छाया कर देता हूँ। श्यामा ने टोकरी नीचे से थमा दी और बोली, अब तुम उतर जाओ, मैं भी तो देखूँ। केशव ने टोकरी को एक टहनी से टिका कर कहा, जा दाना और पानी की प्याली ले आ, मैं उतर जाऊँ तो तुझे दिखा दूँगा। केशव कहता है कि पहले पानी की टोकरी और दाने लेकर के आ, पानी की प्याली और दाने लेकर आ, मैं उतर जाऊँगा तो तुझे दिखा दूँगा। श्याम श्यामा प्याली और चावल भी लाई। केशव ने टोकरी के नीचे दोनों चीज़ें रख दी और आहिस्ता से उतर गया। श्यामा ने गिड़गिड़ाकर कहा, अब हमको भी चढ़ा दो भैया। जब केशव नीचे उतर जाता है तो श्यामा ने गिड़गिड़ाकर कहा कि अब हमको भी चढ़ा दो भैया। केशव कहता है कि तू गिर पड़ेगी। श्यामा, न गिरूंगा भैया, तुम नीचे से पकड़े रहना। केशव, न भैया, कहीं तू गिर पड़ी तो अम्मा जी मेरी चटनी ही कर डालेगी, अर्थात मुझे बहुत पीटेगी। कहेगी कि तूने ही चढ़ाया था, क्या करेगी देखकर। अब अंडे बड़े आराम से हैं, जब बच्चे निकलेंगे तो उनको पालेंगे। दोनों चिड़ियाँ बार बार कार्निश पे आती थी और बगैर बैठे ही उड़ जाती थी। केशव ने सोचा, हम लोग के डर से नहीं बैठती। स्टूल उठाकर कमरे में रख आया, चौकी जहाँ की थी वहीं रख दी। श्यामा ने आंखों में आंसू भरकर कहा, तुमने मुझे नहीं दिखाया, मैं अम्मा जी से कह दूंगी। अब श्यामा केशव को कहती है कि अगर तुम, तुमने मुझे तो नहीं दिखाया, मैं इस बात को अम्मा जी से कह दूंगी। केशव, अम्मा जी से कहोगी तो बहुत मारूंगा, कहे देता हूँ। केशव कहता है कि अगर अम्मा जी से कहेगी तो तुम्हें बहुत मारूंगा। श्यामा, तो तुमने मुझे दिखाया क्यों नहीं? केशव, और गिर पड़ती तो चार सर न हो जाते? श्यामा, हो जाते हो जाते, देख लेना मैं कह दूंगी। इतने में कोठरी का दरवाज़ा खुला और माँ ने धूप से आंखों को बचाते हुए कहा, तुम दोनों बाहर कब निकल आए? मैंने कहा न था कि दोपहर को न निकलना, किसने किवाड़ खोला? अम्मा पूछती है कि किसने किवाड़ खोला? किवाड़ केशव ने खोला था, लेकिन श्यामा ने माँ से यह बात नहीं कही। उसे डर लगा कि भैया पिट जाएंगे। केशव दिल में कांप रहा था और यही कहीं श्यामा कह न दे। अब केशव के दिल के अंदर डर आ गया था कि कहीं श्यामा कह न दे। अंडे न दिखाए थे, क्योंकि केशव ने श्यामा को अंडे नहीं दिखाए थे। माँ ने दोनों को डांट डपट कर फिर कमरे में बंद कर दिया और आप धीरे धीरे उन्हें पंखा झलने लगी। माँ ने दोनों को डांट डपट कर फिर कमरे में बंद कर दिया और पंखे को झेलने लगी। अभी सिर्फ दो बजे थे, बाहर तेज लू चल रही थी। अब दोनों बच्चे को नींद आ गई थी। चार बजे यकायक यकायक अर्थात अचानक श्यामा की नींद खुली। किवाड़ खुलते खुले हुए थे। वह दौड़ी हुई कार्निश के पास आई और ऊपर की तरफ ताकने लगी। टोकरी का पता न था। संजोग से उस उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पांव दौड़ते हुई कमरे में जाकर जोर से बोली, भैया अंडे तो नीचे पड़े हैं, बच्चे उड़ गए कि।
केशव घबराकर उठा और दौड़ा हुआ बाहर आया तो क्या देखता है कि तीनों अंडे नीचे टूटे पड़े हैं और उनमें कोई चूने की सी चीज बाहर निकल आई। पानी की प्याली भी एक तरफ टूटी पड़ी है। उसके चेहरे का रंग उड़ गया। सहमी हुई आंखों से जमीन की तरफ देखने लगा। श्यामा ने पूछा, बच्चे कहाँ उड़ गए भैया? केशव ने करुण स्वर से कहा, अंडे तो फूट गए। श्यामा, और बच्चे कहाँ गए? केशव, तेरे सर में देखती नहीं है, अंडे में से उजला उजला पानी निकल आया है, वही तो दो चार दिनों में बच्चा बन जाते। माँ ने सोटी हाथ में लिए हुए पूछा, तुम दोनों वहाँ धूप में क्या कर रहे हो? श्यामा ने कहा, अम्मा जी, चिड़िया के अंडे टूटे पड़े हैं। माँ ने आकर टूटे हुए अंडे को देखा और गुस्से से बोली, तुम लोगों ने अंडे को छुआ होगा। अब तो श्यामा को भैया पर जरा भी तरस न आया। उसी ने शायद अंडे को इस तरह रख दिया कि वह नीचे गिर पड़े। इसकी उसे सजा मिलनी चाहिए। बोली, उन्होंने अंडे को छेड़ा था अम्मा जी। श्यामा बोलती है कि केशव ने अंडे को छेड़ा था। माँ ने केशव से पूछा, क्यों रे? केशव भींगी बिल्ली बना खड़ा रहा। माँ, तू वहाँ पहुँचा कैसे? माँ कहती है कि तुम वहाँ पहुँचा कैसे? श्यामा चौकी पर स्टूल रखकर चढ़े अम्मा जी। श्यामा कहती है कि चौकी पर स्टूल रख कर के चढ़े थे। केशव, तू स्टूल थामे नहीं खड़ी थी? अब केशव कहता है कि क्या तुम स्टूल को थाम कर पकड़ कर नहीं खड़ी थी? श्यामा, तुम्ही ने तो कहा था। माँ माँ कहती है कि तू इतना बड़ा हुआ, तुझे अभी इतनी भी नहीं मालूम कि छूने से चिड़िया के अंडे गंदे हो जाते हैं, चिड़िया फिर उन्हें नहीं सेती। श्यामा ने डरते डरते पूछा, तो क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए? अम्मा जी। अब श्यामा डरते डरते डर से पूछ रही है कि क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए? माँ, और क्या करती, केशव के सिर इसका पाप पड़ेगा। हाय हाय, तीनों जाने ले ली दुष्ट ने। अब उसकी माँ कहती है कि इनका पाप जो है तो केशव के ऊपर पड़ेगा। केशव रोनी सूरत सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ अंडों को गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। माँ को हंसी आ गई, मगर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती का अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत करने में जोग में उसने उनका सत्यानाश कर डाला। उसे याद कर वह कभी कभी रो पड़ता। दोनों चिड़ियां वहां फिर न दिखाई दी, अर्थात दोनों चिड़ियां वहां से चली गई।
केशव ने, केशव और श्यामा ने जो भी किया, यदि वे अपने माता पिता से एक बार पूछ लेते तो शायद आज वह उन बच्चों को अपने सामने देख पाते जो अंडे से निकलने वाले थे। अब प्रश्न अभ्यास। प्रश्न अभ्यास। अगले वीडियो में हम प्रश्न अभ्यास को बताएँगे। धन्यवाद।